Hello my dear students, how are you all? I am Pavitra Bag here to teach you biology. So welcome to my YouTube channel biologicsp.bag. So today we are going to discuss about okay chapter number 5, that is of class 12, that is principles of inheritance and variation. Okay, ये बेसिकली हमारा जेनेटिक जो Genetics है, Genetics का चैप्टर है, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है बच्चों। ये जो हमारा principles of inheritance and variation, ये इतना इंपॉर्टेंट है कि आप जहां भी जाओगे, जो भी मतलब बायोलॉजिकल, अ, साइंस पढ़ोगे, जहां पे भी ग्रेजुएशन में चले जाओ, मास्टर डिग्री चले जाओ, या पीएचडी में भी चले जाओ, या तुम्हारा मेडिकल में भी चले जाओ, ठीक है, हर जगह आप लोगों को Genetics का जरूरत होगा। तो मैं बहुत बार तुम लोगों को Genetics के बारे में थोड़ा बहुत बताया है क्लासरूम में, ऑफलाइन क्लासेस में। ओके, सो आज Genetics करेंगे। सो यहाँ पे देखो दो वर्ड है, inheritance एंड variation. ओके, इसके बारे में भी बताया था मैंने तुम लोगों को, inheritance एंड variation क्या है। ओके, तो ये चैप्टर में बहुत सारे ऐसे टर्म्स है, ठीक है, inheritance हो गया, variation हो गया, हेरिडिटी हो गया, Gene हो गया, ठीक है, बहुत सारे ऐसे टर्म्स है जिसको आज डिस्कस करने वाले हैं। तो मेरा एक रिक्वेस्ट है आप लोगों को, जब भी ये क्लास देखोगे आप लोग, कृपया आप अपना फेसबुक, व्हाट्सएप, Instagram जो भी सोशल मीडिया में चलाते हैं उसको थोड़ा बंद कर देना, ठीक है। उसे बंद करके ये लेक्चर को, अ, स्टार्टिंग से लेकर लास्ट तक, मतलब एंड तक देखना है आप लोगों को, ताकि आप लोगों को क्या होगा, एक बेहतर नॉलेज मिल पाएगा Genetics के अंदर। So let's start principles of inheritance and variation. Okay guys, चलो। सो, पहला बात आपको ये समझना होगा, what is the meaning of heredity. Okay, what is the meaning of heredity. ये वर्ड आप लोग क्लास टेंथ में सुने हो, क्लास इलेवन में भी सुने हो, and plus two second year में भी आप सुन रहे हो। हेरिडिटी का मतलब सिंपली देखो, मान लो ये एक हमारा पेरेंट्स है, ठीक है, ये पेरेंट्स है, ठीक है, हालांकि मदर और फादर दोनों होते हैं, तो मैं एक ही चीज जगह में बना दे रहा हूं बस समझाने के लिए। पेरेंट्स हैं, इनके पास कुछ जेनेटिक मटेरियल है, मान लो कुछ जेनेटिक मटेरियल है, ये हमारा है जेनेटिक मटेरियल। जेनेटिक मटेरियल मतलब ये डीएनए के बाद किया जा रहा है, ठीक है ना। हम लोग पढ़े थे जेनेटिक मटेरियल का मतलब क्या है, डीएनए को बोलते हैं basically genetic material. Okay guys, तो हेरिडिटी में क्या होता है, ये जो जेनेटिक मटेरियल है और ये जो डीएनए है, ये इसका कुछ पार्ट जो है अपने ऑफस्प्रिंग या प्रोजेनी में ट्रांसपोर्ट करता है। मतलब ये जो है तुम्हारा इसका जो कैरेक्टर है, Gene का जो कैरेक्टर है, the character of gene the transport from parents to the offspring. Okay, ये हमारा ऑफस्प्रिंग है। ऑफस्प्रिंग जानते हो, प्रोजेनी है, ये बेबी है, इसके पास ये जो Gene है आधा अधूरा कुछ आएगा। देखो एक बात ध्यान दो, हमारा बेसिकली हेरिडिटी में जनरली सारा का सारा Gene का जो कैरेक्टर है नहीं आता है, क्योंकि पेरेंट्स में क्या होता है, एक मेल होता है एंड फीमेल होता है, ठीक है। इन दोनों का Gene में तुम्हारा मियोसिस प्रोसेस में रिकम्बिनेशन प्रोसेस होता है। आप लोग सुने होंगे क्रॉसिंग ओवर नाम का एक प्रोसेस होता है। क्रॉसिंग ओवर में क्या होता है बच्चों, जेनेटिक एक्सचेंज होता है। जेनेटिक एक्सचेंज होने के वजह से मदर एंड फादर का कुछ कैरेक्टर मिल के तुम्हारा कुछ Dominant एंड Recessive कैरेक्टर बन के कुछ कैरेक्टरिस्टिक जो है तुम्हारा पेरेंट्स से ऑफस्प्रिंग में आता है। सो बेसिकली हेरिडिटी का मतलब है बच्चों transmitter, sorry, transmission of, transmission of genetic character, ये डेफिनेशन आप लोग लिख लो, जेनेटिक कैरेक्टर। देखो बच्चों इसका नोट में सारा डिटेल दूंगा, इसके लिए कोई मतलब कंफ्यूजन नहीं, मतलब टेंस मत हो कि कंफ्यूजन नहीं होना कि कहाँ से नोट बनाए, यहाँ से कि वहां से। आप लोग को मैं फुल्ली रिकमेंड करूंगा कि जो Genetics है, Genetics का पूरा लेक्चर यहीं से देखो और सारा तुम लोग नोट्स यहीं से उठाओ। मैं पीडीएफ करके भेज दूंगा सारा नोट्स, ठीक है। और आप लोग को जो भी डाउट्स हो, ठीक है, मुझे पूछो। एंड यहाँ से जितना भी क्वेश्चन आता है NEET में, मेडिकल में, सारा का सारा करा दूंगा बहुत अच्छे तरीके से, ठीक है। और भी और भी अदर जो चैप्टर है उसका सब करेंगे, बट इसका बहुत अच्छे से करेंगे बच्चों। So transmission of genetic character from parents to offspring, okay, इतना बातें याद रखना होगा। एंड वन मोर थिंग जो आपको याद रखना होगा, हेरिडिटी को ही हम Inheritance बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Inheritance बोलते हैं। ओके, जो हम पहले पढ़े ना, ये यहाँ पे जो पढ़े Principle of inheritance, inheritance को ही हम हेरिडिटी बोलते हैं। ओके, समझ में आ गया है, चलो आगे चलते हैं।
Okay, another word, okay, another term that is variation. Variation क्या है बच्चों? वेरिएशन वर्ड से आपके दिमाग में एक ही चीज आ रहा होगा, डिफरेंस। ओके, एक चीज आता है दैट इज डिफरेंस। और ये डिफरेंस किन किन के बीच में है, ओके, इसी को हम पढ़ेंगे। देखो मान लो ये पेरेंट्स का जो पेरेंट्स हैं ये बेसिकली फादर है, ओके, फादर है, एंड ये हमारा मदर है, ओके, बहुत ही सुंदर है हमारा मदर, ओके, फादर भी थोड़ा हैंडसम है, ओके। देन इनके बच्चे, मान लो इनके दो बच्चे हैं, ठीक है, एक लड़का एक लड़की, ठीक है, एक लड़का एक लड़की। लड़की भी बहुत सुंदर है, अपनी माँ के मतलब जैसी है, ठीक है, ओके। सो ये फादर है, ये मदर है, और ये तुम्हारा सन और ये डॉटर। देखो यहाँ पे मैं ये जो कलर्स वगैरह है, ठीक है, फादर का कलर, मदर का कलर, ध्यान से सुनना मेरे बात को, फादर का कलर, मदर का कलर, सन का कलर एंड डॉटर का कलर पूरा बिल्कुल अलग अलग बनाया हूं, देखो, ठीक है। तो यहाँ पे ये दोनों है हमारा पेरेंट, क्या है ये पेरेंट, ओके। अब देखो पेरेंट और ये तुम्हारा है प्रोजेनी और ऑफस्प्रिंग, ये दोनों सन एंड डॉटर कौन है, प्रोजेनी और ऑफस्प्रिंग है। तो अब मुझे बताओ ये जो पेरेंट एंड प्रोजेनी है इन दोनों के बीच में क्या सिमिलरिटीज है या डिफरेंस है? चलो यहाँ पे तो बिल्कुल डिफरेंस बना दिया गया है, लेकिन थोड़ा बहुत यहाँ पे सिमिलरिटी ला देते हैं, ठीक है। यहाँ पे तुम्हारा मदर का थोड़ा कलर आ गया है इसके पास, ओके, इसके पास तुम्हारा मदर का कलर थोड़ा आ गया है और फादर का भी कलर थोड़ा थोड़ा ला देते हैं, ठीक है। देखो कलर थोड़ा सही दिख रहा है ना, ओके। चलो तो अब देखो अगर हम देखेंगे पेरेंट्स जो है, ये हमारा पेरेंट्स हैं और ये हमारा प्रोजेनी है, तो पेरेंट्स एंड प्रोजेनी में क्या है, डिफरेंस है, okay. Difference between progeny and parents, पहला पॉइंट हमको क्या मिला, difference between progeny and parents, ये बात समझ में आ गया। और कहां पे आप लोग देख सकते हो डिफरेंस, ओके, प्रोजेनी के बीच में देखो, सन एंड डॉटर के बीच में भी तुम्हारा जो अपीयरेंस है वहां पे भी तुम्हारा डिफरेंस नजर आ रहा है। तो सेकंड पॉइंट हमको क्या मिला, difference Differences between progeny. Okay, progeny progeny के बीच में तुम्हारा डिफरेंस है। तो मैं तुम लोग को ये बताना का ये मतलब है, देखो यहाँ पे जो मैं कलर चेंज किया है, कलर अलग-अलग दिया है, तो इनका ये कैरेक्टरिस्टिक्स है दिखाया मैंने, इनका फीचर्स दिखाया है, मैं एक्सटर्नल फीचर्स, एक्सटर्नल अपीयरेंस दिखाया है। तो यहाँ पे जो वेरिएशन है, देखो पेरेंट्स एंड प्रोजेनी के बीच में तो डिफरेंस है ही है, फिर प्रोजेनी के बीच में भी डिफरेंस है। ये जो डिफरेंस है बच्चों, फिजिकल अपीयरेंस हो या फिजिकल, अ, कोई भी चीज हो या कैरेक्टरिस्टिक हो, इंटरनल कैरेक्टरिस्टिक हो, उन्हीं के बीच में जो डिफरेंस होता है उसको हम क्या बोलते हैं, वेरिएशन। और ये वेरिएशन किसके वजह से होता है, जनरली Gene के वजह से होता है, ठीक है। तो वेरिएशन का डेफिनेशन ऐसे लिख सकते हैं हम, difference in genetical and morphological character, इसको हम क्या बोलेंगे, वेरिएशन। वेरिएशन का मतलब क्या हो गया, difference in genetical and morphological character. So इसको नोट डाउन कर लो, ठीक है। चलो आगे चलते हैं, next page and next point also. Okay, next thing is, next जो हमारा पॉइंट है जो इसके बारे में पढ़ेंगे, that is genetics. Okay, genetics क्या है बच्चों? Genetics is nothing but the branch of science और branch of biology basically, which deals with the study of inheritance and variation, that is genetics. Okay, तो इसका डेफिनेशन लिख देते हैं, it is the branch of science, it is the branch of biology. Biology लिखेंगे क्योंकि साइंस में तुम्हारा, अ, केमिस्ट्री, मैथ, अ, फिजिक्स भी आ जाता है। तो genetics is the branch of biology which is deals with the study of inheritance and variation. तो inheritance एंड वेरिएशन का मतलब तुम लोगों को समझा दिया, और इन्हीं का स्टडी, inheritance का स्टडी एंड वेरिएशन का स्टडी को ही हम क्या बोलते हैं, Genetics बोलते हैं। पहले मैं ये बताता हूँ, Genetics एक वर्ड से आया था जिसका नाम है जेनेसिस। जेनेसिस मतलब कुछ फॉर्म होना और टू बिकम। ओके, जेनेसिस का मतलब क्या है, टू बिकम। ओके, अब देखो जे, जो Genetics का टर्म है, टर्म का कौन दिए थे, ये जो नेमिंग है Genetics नाम कौन दिए थे, term genetic, genetics was given by बैटसन। ओके, क्या नाम है उनका? बैटसन। ओके, विलियम बैटसन, नाम पूरा लिख देते हैं, विलियम बैटसन। ये कब दिए थे? 1906 में दिए थे। ओके गाइस, सो इतना बातें आप लोग पहले नोट डाउन करो, फिर आगे चलते हैं, ठीक है। अब देखो ये तो हमारा बेसिक जो तुम्हारा स्टार्टिंग में जो तुम लोगों को बताना चाहता है था, इंट्रोडक्शन पार्ट था। तो inheritance, variation एंड Genetics, तीन, अ, शब्दों के बारे में बताया मैंने अभी। तो अभी और भी बहुत सारी चीजें हमको करना है, और भी बहुत सारे टर्म्स, जैसे कि हमको समझना है Gene क्या है, ओके, Allele क्या है, Locus क्या है, ठीक है, Homologous chromosomes क्या है, ओके, then Heterologous chromosome क्या है, Dominant क्या है, Dominant Gene क्या होता है, Recessive क्या होता है, ओके, सारा चीजें हमको सीखना है। फिनोटाइप क्या होता है, जीनोटाइप क्या होता है, गैमेट फॉर्मेशन क्या है, सारे चीजें अभी मैं इसी लेक्चर में हम सारा का सारा जो टर्म है, टर्म का डेफिनेशन सीखेंगे, ठीक है। चलो नेक्स्ट पेज में चलते हैं। ओके, तो पहले आप लोग ये देखो, मान लो ये हमारा एक सेल है, मान लो suppose this is a cell. Okay, cell के अंदर बच्चों आप लोग जानते हो सेल के अंदर न्यूक्लियस होता है, ठीक है। न्यूक्लियस के अंदर क्या होता है? क्रोमाटिन होता है, आप लोग जानते हो क्रोमाटिन, ओके, क्रोमाटिन फाइबर सुने होंगे, ओके, ये क्रोमाटिन होते हैं, ठीक है। ये जो क्रोमाटिन है ये कॉइल्ड होके, ओके, कॉइल्ड होके हमको क्रोमोसोम देते हैं। क्या देते हैं? क्रोमोसोम देते हैं। बेसिकली ये जो क्रोमोसोम है that is DNA, ये हमारा क्रोमोसोम है। क्या है ये? क्रोमोसोम। तो मैंने क्या बताया अभी, सेल होता है, सेल के अंदर न्यूक्लियस होता है, न्यूक्लियस के अंदर क्रोमाटिन होता है जो कि तुम्हारा क्रोमोसोम ही है, ओके, और डीएनए ही है वो, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। ये, ये समझ में आ गया है तो मैं तुम लोग को बहुत सारी चीजें बताऊंगा। अब देखो हम क्रोमोसोम जो पढ़ते हैं, ठीक है, कभी-कभी देखे होंगे इस तरह का एक क्रोमोसोम होगा, ठीक है, और एक टाइम में और, और भी देखे होंगे इस टाइप का एक क्रोमोसोम देखे होंगे। तो इनमें से क्या डिफरेंस है, कौन सा क्या है जो ऐसा क्यों स्ट्रक्चर है, इसको भी हम क्रोमोसोम बोल रहे हैं, इसको भी क्रोमोसोम बोल रहे हैं। अब देखो मैं बताता हूं आप लोगों को, ये बेसिकली नॉर्मल क्रोमोसोम है। नॉर्मल क्रोमोसोम मतलब जो क्रोमोसोम प्रेजेंट होता है बॉडी में, ओके, ये भी प्रेजेंट होता है, बट मैं समझाता हूं। देखो ये तुम्हारा ऐसे ऐसे कर देते हैं समझने के लिए, सो ये पार्ट फर्स्ट लिखता हूं, वन लिखता हूं, तो ये भी वन है, ओके, ये वन है, ठीक है, और ये जो टू है ये पार्ट को, ठीक है। सो ये नॉर्मल क्रोमोसोम है जिसका नंबर वन है, क्रोमोसोम वन, एंड ये तुम्हारा, ये भी नॉर्मल क्रोमोसोम है जिसका, जो कि क्रोमोसोम नंबर वन है, एंड ये देखो तुम्हारा क्रोमोसोम नंबर टू, ये क्रोमोसोम नंबर टू है क्या? That is the replicated chromosome of chromosome number one. Okay, ये टू क्या है? Two is replicated chromosome of chromosome one, मतलब ये जो क्रोमोसोम है इस क्रोमोसोम का रेप्लिकेटेड पार्ट है नंबर टू, ठीक है। इसका मतलब क्या होगा, ये क्रोमोसोम वन जो है जैसा है ठीक उसी तरह तुम्हारा क्रोमोसोम नंबर टू भी होगा, क्योंकि ये रेप्लिकेटेड है। हम लोग जानते हैं, पढ़े हैं, जो रेप्लिकेशन प्रोसेस होता है, रेप्लिकेशन प्रोसेस में क्या होता है, वन क्रोमोसोम, वन डीएनए से तुम्हारा जब रेप्लिकेशन होता है जो दूसरा डीएनए बनता है वो सेम होता है, है कि नहीं? तो ये तुम्हारा रेप्लिकेटेड डीएनए है, तो इसको हम ये इसको हम बोलेंगे नॉर्मल क्रोमोसोम, इसको क्या बोलेंगे, रेप्लिकेटेड क्रोमोसोम। क्रोमोसोम का ये ये दोनों में डिफरेंस समझ में आ गया होगा, ये दोनों क्रोमोसोम क्या होता है, ठीक है, समझ में आ गया है। अब मुझे बताओ हमारे ह्यूमन बीइंग में कितने पेयर ऑफ क्रोमोसोम होते हैं? There are 23 pairs of chromosome, okay, 23 pair of chromosome. अब देखो 23 पेयर ऑफ क्रोमोसोम मतलब टू क्रोमोसोम को एक लिया जा रहा है, ठीक है, टू क्रोमोसोम को वन लिया जा रहा है, तो 23 पेयर मतलब 46 क्रोमोसोम है हमारे पास, ओके। कितना क्रोमोसोम? ट्वेंटी, सॉरी 46 क्रोमोसोम है। अब देखो इसमें से, ठीक है, चलो चलो आगे चलता हूं, नेक्स्ट पेज में बताता हूं, ओके। तो चलो हमारा जो ट्वेंटी थ्री पेयर्स क्रोमोसोम आता है, बेसिकली तुम्हारा फीमेल में से तुम्हारा फीमेल, ओके, फीमेल का 23 आता है एंड मेल का 23 क्रोमोसोम आता है, मिलके तुम्हारा 46 क्रोमोसोम होता है, जो, जो कि तुम्हारा 23 पेयर है, ओके। तो मान लो ये तुम्हारा जो क्रोमोसोम है ये तुम्हारा फादर का है, फादर का क्रोमोसोम है, ठीक है। फादर को पैटर्नल बोल देता हूं, बोलते हैं, मैं नहीं बोलता हूं, ठीक है, सब बोलते हैं। ओके, फादर का क्रोमोसोम है पैटर्नल, तो कितना होगा ये? 23 होगा। तो फादर को थोड़ा हैंडसम बना देते हैं, चलो। ओके, और सपोज मान लो ये हमारा है मदर। ओके, मदर को हम जनरली मैटरनल बोलते हैं। ओके, मैटरनल क्रोमोसोम है, इसके पास कितना होगा? 23। ओके, मदर है ये। ओके, इतना बातें समझ में आ गया। देखो 46 क्रोमोसोम होते हैं हमारे बॉडी में, उनमें से 23 क्रोमोसोम आता है हमारा फादर से और 23 क्रोमोसोम आता है हमारा मदर से। तो फादर से जो क्रोमोसोम आता है उसको हम क्या बोलते हैं? पैटर्नल क्रोमोसोम। एंड मदर से जो क्रोमोसोम आता है उसको क्या बोलते हैं? मैटरनल क्रोमोसोम बोलते हैं। अब देखो इसी क्रोमोसोम के अंदर, यही क्रोमोसोम के अंदर हमारा क्या मिलता है हमको? डीएनए मिलता है। क्या मिलता है बच्चों? डीएनए मिलता है, ठीक है। तो डीएनए में एक चीज होता है जिसको हम प्यार से Gene बोलते हैं। क्या बोलते हैं? प्यार से हम Gene बोलते हैं। तो उस Gene क्या है मैं अभी बताऊंगा, ठीक है। अब देखो हमारे पास ये मान लो क्रोमोसोम है बच्चों, क्रोमोसोम के अंदर डीएनए है। तो डीएनए में बहुत सारे Gene होते हैं। क्या होता है? Gene होता है। तो हम Gene किसको बोलेंगे? हम जानते हैं कि सारा डीएनए को हम Gene नहीं बोलते हैं, कुछ कुछ पार्ट होते हैं, छोटा छोटा पार्ट होते हैं Gene का, डीएनए का, उसी को हम Gene बोलते हैं। तो वो, वो छोटा छोटा पार्ट को Gene कब बोलेंगे, ठीक है। ये बात मैंने तुम लोग को ऑफलाइन क्लासेस में बताया था। Gene उसी को बोलेंगे जो कि तुम्हारा, तुम्हारा कंप्लीट आरएनए को सिंथेसाइज कर पा रहा होगा। मान लो मैं बत-, बोल दूं कि ये जो हमारा डीएनए है, this is our DNA, DNA का मान लो ये part, this part, okay, this part is producing a complete mRNA, okay, is producing a complete mRNA, okay. So though the part of the DNA which can gives or, or which can code a complete RNA, that is known as gene. So gene का डेफिनेशन यहाँ पे लिख देते हैं। Gene का मतलब क्या हो गया बच्चों? It is the part of DNA, okay, this is the part of DNA which codes, which codes a complete RNA, that is known as gene. Okay, इतना बातें समझ में आ गया हो तो आगे चलते हैं। Gene देखो, इसको हमको डीएनए के साथ सेम नहीं करना है या इसको क्रोमोसोम नहीं बोलना है। Gene जो है डीएनए है बट पार्ट ऑफ डीएनए है, कंप्लीट डीएनए नहीं है। समझ में आ गया। और ये जो डीएनए है, पार्ट ऑफ डीएनए, वो कंप्लीट आरएनए बनाना चाहिए, आधा अधूरा नहीं बनाना चाहिए। तो gene is the part of DNA which codes a complete RNA that is known as gene. Okay, तो ये बात अगर आप लोगों को समझ में आ गया हो तो चलो आगे चलते हैं, ठीक है। चलो अब देखो एक और एक टर्म है जिसको हम Locus बोलते हैं। Locus भी मैंने तुम लोग को बताया है, फिर और एक बार बताता हूं। Locus का मतलब है बच्चों, मान लो ये क्रोमोसोम है, क्रोमोसोम का एक particular part, okay, particular location, ठीक है। मान लो ये तुम्हारा एक लोकेशन है, ठीक है, यहां से इतना, ओके, देन यहां से इतना एक लोकेशन है क्रोमोसोम का, ठीक है, यहां से एक लोकेशन है, ओके, ये एक लोकेशन है, ये एक लोकेशन है, ठीक है, यहां से एक लोकेशन है, ठीक है। ये जो लोकेशन है, ठीक है, लोकेशन वर्ड से आपको याद रखना है Locus, ओके, लोकेशन वर्ड से याद रखना है आपको Locus. A particular part of the chromosome is known as locus. ये सारा सारा का सारा को क्या हम बोलेंगे, Locus बोलेंगे। कोई भी क्रोमोसोम का कोई पर्टिकुलर पार्ट को हम क्या बोलेंगे, Locus बोलेंगे। So the part of chromosome is known as location और Locus. सो ऐसे लिख सकते हैं, particular location of a chromosome is known as locus. Okay guys, okay, so let me drink some water. Thank you guys. Okay, I hope locus आप लोगों को समझ में आया होगा, ठीक है। चलो आगे चलते हैं और कुछ टर्म सीखते हैं। देखो, और मैं बताता हूं आप लोग को Homologous chromosomes क्या होता है। चलो नेक्स्ट पेज में बता देता हूं, ठीक है। Homologous chromosome, okay, what is homologous chromosome? Homo मतलब आप जानते हो सेम, ओके, सेम। लोगस तुम्हारा Locus वर्ड से आया है, ठीक है, तुम्हारा जो Locus है, लोगस जो है Locus वर्ड से आया है, तो सेम Locus के बारे में बात हो रहा है यहाँ पे, ठीक है, सेम Locus. तो अब देखो सेम Locus किस चीज का, तो मैं अभी बताता हूं। देखो ये मान लो सपोज हमारा मैटरनल क्रोमोसोम है, मैटरनल मतलब मदर का क्रोमोसोम है, ओके। और एक कलर करते हैं, मान लो ये हमारा पैटर्नल क्रोमोसोम है। अब देखो मैटरनल क्रोमोसोम के इस लोकेशन, इस Locus पे, ओके, ये Locus पे मान लो ये एक Locus है जिसमें कि तुम्हारा जो कुछ Gene है जो कि तुम्हारा आई कलर को एक्सप्रेस करते हैं, ठीक है। क्या बोला मैंने, यहाँ पे एक जी Locus है, Locus के अंदर कुछ Gene है जो कि तुम्हारा आई कलर को रिप्रेजेंट करते हैं या एक्सप्रेस करते हैं। And eye colour should be expressed from this locus only, ये इसी Locus से ही तुम्हारा आई कलर एक्सप्रेस होगा। समझ में आ गया। अब देखो मदर का जो क्रोमोसोम है, देखो ठीक है, मदर का क्रोमोसोम जो तुम्हारा ये Locus से तुम्हारा क्या हुआ, आई कलर हुआ। तो ठीक एग्जैक्टली वही Locus में फादर का भी तुम्हारा आई कलर का एक्सप्रेशन होगा। मतलब यहाँ पे एग्जैक्टली सेम Locus, ये Locus और तुम्हारा पेरेंट्स, पेरेंट्स का जो मदर एंड फादर का Locus सेम होगा और सेम कैरेक्टर, ये भी आई कलर को एक्सप्रेस करेगा। देखो यहाँ पे ध्यान से सुनो, होमो मतलब क्या है, सेम। देखो सेम Locus, होमोलोगस मतलब सेम Locus. देखो सेम Locus है कि नहीं, पेरेंट्स मदर का जो जहां पे Locus होगा फादर का भी वहीं पे Locus होगा, सेम जगह में Locus होगा एंड सेम कैरेक्टर। आए एक तुम्हारा कैरेक्टर है बच्चों, सेम कैरेक्टर को दोनों कोड करेंगे, सेम कैरेक्टर को दोनों Locus सेम जगह में प्रेजेंट होके सेम कैरेक्टर को एक्सप्रेस करेंगे, उसको क्या बोलेंगे हम, Homologous chromosomes. तो इसका मतलब क्या हो गया, Homologous chromosomes का मतलब ये दोनों को हम लोग होमोलोगस बोलेंगे, ठीक है। तो देखो सो जनरली Homologous chromosomes का मतलब क्या हो गया, DNA at same locus codes same character, okay, same locus में प्रेजेंट होगा एंड सेम कैरेक्टर को जो क्रोमोसोम एक्सप्रेस करेगा उसको क्या बोलेंगे हम, Homologous chromosomes, ठीक है। अब देखो बहुत सारे बच्चे हैं जो कि एक वर्ड से कंफ्यूज होते हैं, एलेली एंड एलेली को, एलेली को, उम, तुम्हारे Locus के साथ सेम बना देते हैं, लेकिन नहीं है बच्चों। मैं तुम लोग को एक चीज बताता हूं पहले, ठीक है। दो वर्ड है यहाँ पे, एक है कैरेक्टर।
ओके, एक है तुम्हारा ट्रेट, ठीक है, कैरेक्टर एंड ट्रेट। कैरेक्टर का मतलब क्या है और ट्रेट का मतलब क्या है? बहुत सारे बच्चे, बहुत सारे बच्चे, मैं बहुत सारे बच्चे को देखा हूं जो कि मतलब कैरेक्टर एंड ट्रेट को एक ही समझते हैं, लेकिन आ, वहां पे एक छोटा सा डिफरेंस है जिसको आप लोगों को अच्छे से समझना होगा, और वो डिफरेंस क्या है सुनो, ठीक है। Just minute guys, okay. So character का मतलब मैं एक एग्जांपल से समझाना चाहूंगा। एग्जांपल है एक कैरेक्टर का नाम है हाइट। हाइट एक कैरेक्टर है, तो हाइट का जो वैरायटी है उसको हम बोलेंगे ट्रेट। हाइट का वैरायटी क्या है? हाइट का वैरायटी है, एक है टॉल, एक है ड्वार्फ। ओके, देखो हाइट हुआ कैरेक्टर, ट्रेट हुआ क्या? टॉल एंड ड्वार्फ। तो कैरेक्टर मतलब जो एक्सप्रेस हो रहा है, जो कि मतलब विजिबल हो रहा है, एंड ट्रेट का मतलब क्या है? वही विजिबल कैरेक्टर का वैरायटी। ओके, हाइट हम जानते हैं छोटा बड़ा ये सब तुम्हारा कैरेक्टर हो गया, बट सॉरी सॉरी हाइट मतलब लंबाई। ओके, हाइट मतलब लंबाई, एक इंसान का लंबाई, उसको हम कैरेक्टर बोलेंगे। बट वो छोटा है कि बड़ा है, छोटा बड़ा को हम क्या बोलेंगे? ट्रेट बोलेंगे। इतना बात समझ में आ गया है। तो अब चलो समझते हैं हमें हम Allele. ओके, Allele, Allele में क्या होता है? चलो मान लो ये हमारा मदर का है, मदर का मैटरनल तुम्हारा क्रोमोसोम है और ये तुम्हारा पैटर्नल क्रोमोसोम है, ठीक है। इनके अंदर डीएनए ऐसे पड़ा होगा, ठीक है, डीएनए पड़ा होगा। अब देखो मान लो ये Locus में, ठीक है, ये Locus में ये आई कलर प्रोड्यूस कर रहा है। अगर ये Homologous chromosomes है तो यहां पे भी ये आई कलर शो कर रहा होगा, बट आई कलर तुम्हारा क्या हो गया बच्चों? कैरेक्टर हो गया। Eye colour is character, but इनका ट्रेट अलग अलग हो सकते हैं कि नहीं? आप लोग ऐश्वर्या राय का आई देखे हो, ब्लू कलर का होता है, ठीक है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या, आपका क्या है, ब्राउन होता है, आ, मतलब ब्राउन होगा या ब्लैक होगा। तो यहाँ पे अगर मैं आई कलर का ट्रेड बताऊंगा आप लोगों को तो ब्राउन हो सकता है, ब्लैक हो सकता है, ब्लू हो सकता है, ठीक है, इसी तरह का आई कलर हो सकता है। तो ट्रेट है। अब देखो ये तुम्हारा Allele में क्या हुआ, एक पर्टिकुलर Locus में दोनों आई कैरेक्टर शो कर रहे हैं, बट ये तुम्हारा मदर का जो आई कलर है मान लो ब्लैक है, ओके, मान लो ब्लैक है, एंड जो फादर का जो पैटर्नल जो क्रोमोसोम है वो तुम्हारा ब्राउन कलर एक्सप्रेस कर रहा है, ब्राउन आई। समझ में आ गया क्या बोला मैंने? Allele में क्या हो रहा है, same locus, okay, same locus, same character but may be different trait, okay, समझ में आ रहा है? ऐसा नहीं है कि <clears throat> sorry, ऐसा नहीं है कि मतलब ये दोनों मतलब अलग-अलग ट्रेट ही देंगे, सेम ट्रेट भी दे सकते हैं। यहाँ पे तुम्हारा ब्लैक भी हो सकता है, ठीक है, यहाँ पे तुम्हारा ब्राउन भी हो सकता है, ठीक है, तो ये ब्लैक ब्लैक भी दे सकते हैं, ब्लैक ब्राउन भी दे सकते हैं, ब्राउन ब्राउन भी दे सकते हैं एंड ब्राउन ब्लैक भी दे सकते हैं, ठीक है। तो बट Allele का मतलब क्या हो गया, Allele का मतलब सिंपली आपको ये समझना होगा, same locus same character, okay, eye colour हो गया तुम्हारा same character, okay, same character, but तुम्हारा वैरायटी आ रहा है तुम्हारा कलर में, आई कलर में वैरायटी, ब्लैक आ रहा है यहाँ पे, यहाँ पे ब्राउन आ रहा है, यहाँ पे ब्राउन आ रहा है, तो यहाँ पे ब्लैक आ रहा है, कुछ इस तरह से तुम्हारा हो रहा है। तो मे बी और may not be, may not code for same trait. क्या समझे आप लोग? Allele का मतलब ये है, ये तुम्हारा सेम Locus में प्रेजेंट होंगे, सेम कैरेक्टर को एक्सप्रेस करेंगे एंड मे और may not be same trait को कोड करेंगे। सेम ट्रेट को कोड कर भी सकते हैं, कोड नहीं भी कर सकते हैं, that is allele. Okay, I hope इतना बातें आप लोगों को समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब देखो तुम लोग को और एक टर्म समझाता हूं, Homozygous. गाइस जो भी वर्ड्स या कोई भी टर्म्स अगर आप लोगों को समझ में नहीं आता है तो आप मुझे पर्सनली डाउट पूछ सकते हो। आप लोग मेरे कांटेक्ट में हो, ठीक है, Telegram में जुड़े हो, व्हाट्सएप कांटेक्ट में हो आप लोग, ठीक है, तो आप लोगों को जो, जो भी डाउट्स होगा you can ask me, okay. देखो Homozygous, Homozygous मतलब देखो एक इंडिविजुअल है जिसके पास तुम्हारा मैटरनल क्रोमोसोम होगा, है कि नहीं, मैटरनल क्रोमोसोम होगा, उसके साथ साथ पैटर्नल क्रोमोसोम भी होगा, ठीक है। तो यहाँ पे एक कंडीशन है देखो, ठीक है, यहाँ पे मान लो ये तुम्हारा ये Locus में ये आई कलर शो कर रहा है, ठीक है, आई कलर, यहाँ पे भी आई कलर करेगा क्योंकि ये तुम्हारा Locus है, Allele है, ठीक है। तो यहाँ पे Homozygous कब बोलेंगे, ठीक है, तो ये जो आई कलर करेगा, या अगर मान लो मदर में ब्लैक दे रहा है या ब्राउन दे रहा है, या तुम्हारा, अ, फादर में ब्लैक दे रहा है, तो दोनों जगह में सेम आई कलर देगा। मतलब मदर में अगर ब्लैक दे रहा है तो फादर में भी ब्लैक देगा, अगर फादर में तुम्हारा ब्राउन दे रहा है तो तुम्हारा मदर में भी ब्राउन देगा। तो इसको हम क्या बोलेंगे, homozygous eye colour, okay, sorry, homozygous for eye colour, these chromosomes are homozygous for eye colour. तो यहाँ पे देखो Homozygous में क्या बताया मैं तुम लोगों को, सेम Locus है, Locus तो सेम है, सेम जगह में प्रेजेंट है, सेम कैरेक्टर है। आई कलर क्या है, एक कैरेक्टर है तो सेम कैरेक्टर हो गया। एंड ट्रेट भी देखो, तुम्हारा ट्रेट क्या है, यहाँ पे ब्राउन है तो यहाँ पे भी ब्राउन है, यहाँ पे ब्लैक है तो यहाँ पे भी ब्लैक है, तो ट्रेट जो है तुम्हारा सेम होगा यहाँ पे। तो जहाँ पे बच्चों सेम हो गया, ट्रेट अगर सेम हो गया तो उसको क्या बोल देंगे हम, Homozygous बोल देंगे। अगर मान लो यहाँ पे अलग-अलग हो जाता, ठीक है, आ, मदर में तुम्हारा, मदर में मान लो तुम्हारा आई का कलर जो है, आ, ब्लैक आ जाता और तुम्हारा फादर में तुम्हारा आई का जो कलर है अगर ये, आ, ब्राउन आ जाता, तो इस तरह का तुम्हारा जो कैरेक्टरिस्टिक, इस तरह का इंडिविजुअल को क्या बोलते हैं हम, Heterozygous. क्या बोलेंगे हम, Heterozygous. तो ये Heterozygous का मतलब क्या हो गया, चलो मैं नेक्स्ट पेज में ही बता देता हूं। ओके, Heterozygous, Heterozygous का मतलब है same locus, okay, same character but different trait. Okay, देखो यहाँ पे बिल्कुल डिफरेंट ट्रेट ही होगा।
ठीक है गाइज, सो Heterozygous आई होप तुम लोगों को समझ में आ गया होगा। अब देखो मैं तुम लोगों को और दो चीजें बताता हूं। एक है तुम्हारा फिनोटाइप। फिनोटाइप सुने हो आप लोग? फिनोटाइप मतलब है फिजिकल अपीयरेंस। मैं देखो यहाँ पे डार्क दिख रहा हूं, तो मेरा जो अपीयरेंस है, मेरा जो मॉर्फोलॉजी है, that is my phenotype, that is my phenotype. ठीक है गाइस, तो this is the morphological features और एक्सटर्नल अपीयरेंस। ओके, एक्सटर्नल अपीयरेंस को हम क्या बोलते हैं? फिनोटाइप बोलते हैं। एंड जीनोटाइप किसको बोलते हैं? जीनोटाइप का मतलब है बच्चों that is the genetic component, genetic makeup. Genetic makeup का मतलब क्या है? जेनेटिक कंपोनेंट और मेकअप बोल सकते हो, मेकअप। देखो ध्यान से सुनो, मैं दिख रहा हूं ब्लैक कलर का या डार्क दिख रहा हूं, ठीक है, तो मेरा Gene कुछ इस तरह का चीजों को मतलब प्रोवाइड कर रहा होगा, ऐसा प्रोड्यूस कर रहा होगा जिसके वजह से मैं डार्क कलर दिख रहा हूं या जो मेरा जो अपीयरेंस है थोड़ा डार्क है। ठीक है, कोई थोड़ा फेयर होता है, कोई गोरा होता है, तो उसका Gene जो है कुछ ऐसा प्रोडक्ट बनाता है जो कि उसको गोरा करता है। ठीक है, समझ में आ रहा है क्या बोल रहा हूं? तो Gene और genotype is a genetic component which is present inside me. That gene or DNA produce some RNA which can produce some protein or enzyme. That protein or enzyme producing morphological features or external appearance. समझ में आ गया? चलो मैं और एक बार समझाता हूं इसको। मान लो ये एक ऑर्गेनिज्म है, ऑर्गेनिज्म के अंदर डीएनए है, ये डीएनए तुम्हारा आरएनए बना रहा है, आरएनए तुम्हारा प्रोटीन बना रहा है। ये प्रोटीन एक इस तरह का प्रोटीन है जो कि तुम्हारा एक्सटर्नल अपीयरेंस मतलब ब्लैक कलर दिखा रहा है या तुम्हारा लाइट कलर दिखा रहा है। तो ब्लैक कलर दिखा रहा है मतलब ये Gene जो है तुम्हारा एक ऐसा प्रोटीन बना रहा है जो कि ब्लैक कलर दे रहा है। अगर लाइट बना रहा है तो ये तुम्हारा जो Gene है, यहाँ पे Gene लिख देता हूं, ये जो Gene है कुछ ऐसा प्रोटीन बना रहा है जो कि लाइट कलर बना रहा है। तो फिनोटाइप मतलब है हम जो बाहर से दिखते हैं, और जीनोटाइप जो है हमारा Gene के वजह से, Gene जो जेनेटिक कंपोनेंट है उसको हम जीनोटाइप बोलेंगे। ठीक है, तो इसके बारे में भी हम डिटेली पढ़ने वाले हैं। अब देखो मैं तुम लोगों को कुछ चीजें बताऊंगा, गैमेट फॉर्मेशन कैसे होता है। हम यहाँ पे गैमेटिक फॉर्मेशन सीखेंगे, हमारा जो गैमेट कैसे फॉर्म करते हैं इस चैप्टर में हम सीखेंगे। अभी देखो गैमेट फॉर्मेशन।
गैमेट फॉर्मेशन। गैमेट फॉर्मेशन में देखो एक है तुम्हारा, मान लो, ठीक है, ये एक, एक मिनट गाइस, ओके, तो मान लो ये एक स्पर्माटोगोनिया है। क्या है? स्पर्माटोगोनिया। आप लोग जानते हो स्पर्माटोगोनिया क्या है? स्पर्माटोगोनिया के अंदर स्पर्म प्रोड्यूस होता है, ठीक है। क्या प्रोड्यूस होता है? स्पर्म प्रोड्यूस होता है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे तुम्हारा ऐसे सिस्टर क्रोमाटिड होते हैं, ठीक है, इस तरह से सिस्टर क्रोमाटिड पड़े होते हैं। तो स्पर्माटोगोनिया में तुम्हारा जो स्पर्म प्रोड्यूस होता है दैट इज बेसिकली हाप्लॉइड होता है, आप लोग ये बात जानते हो। तो देखो ये स्पर्माट, स्पर्माटोगोनिया डिप्लॉयड है, स्पर्माटोगोनिया डिप्लॉयड है, बट जो स्पर्म प्रोड्यूस होता है वो हाप्लॉइड है। अब देखो मैं तुम लोग को क्या चीजें बताऊंगा। ये जो हमारा क्रोमोसोम है, क्रोमोसोम रेप्लिकेट होगा, ये नॉर्मल क्रोमोसोम है तो यहाँ पे तुम्हारा रेप्लिकेट होगा ऐसे क्रोमोसोम, ठीक है, है कि नहीं, ये तुम्हारा ऐसे क्रोमोसोम रेप्लिकेट होगा। तो मान लो ये तुम्हारा क्रोमोसोम नंबर वन है, ये क्रोमोसोम नंबर टू है, ये क्रोमोसोम नंबर थ्री है और ये क्रोमोसोम नंबर फोर है। तो यहां से हमको गैमेट फॉर्मेशन करना है, ठीक है, गैमेट फॉर्मेशन, गैमेट फॉर्मेशन। तो ये जब मियोसिस में जाएगा या ये तुम्हारा जो प्रोसेस होगा, जब स्पर्म बनेगा तो यहाँ पे चार स्पर्म बनेंगे, ठीक है, क्योंकि ये डिप्लॉयड है, टू एन वाला है, तो ये एक एक सिस्टर क्रोमाटिड ऐसे चले जाएंगे। देखो ये तुम्हारा येलो वाला जो ये क्रोमोसोम नंबर वन है, ठीक है, ये तुम्हारा क्रोमोसोम नंबर टू है, और इसको थोड़ा अलग कर देते हैं, ये तुम्हारा क्रोमोसोम नंबर थ्री है, ओके, देन ये आपका क्रोमोसोम नंबर फोर है। तो ये हो गया पहला स्पर्म, ये दूसरा स्पर्म, ये तीसरा स्पर्म, ये चौथा स्पर्म, ठीक है गाइस, इतना बातें समझ में आ गया हो तो देखो।
इतना बातें समझ में आ गया है। अब देखो, <clears throat> ठीक है, इसके ये जो पहला और दूसरा जो क्रोमोसोम बनाया गया है ये Homologous chromosomes है। क्या है ये? Homologous chromosomes होता है। अब देखो Homologous chromosomes है, ये भी तुम्हारा Homologous chromosomes होगा, ठीक है, ये Homologous chromosomes है क्योंकि ये दोनों सेम है बच्चों, क्योंकि ये रेप्लिकेटेड डीएनए है, रेप्लिकेटेड क्रोमोसोम है, तो तुम्हारा होमोलोगस होंगे, क्योंकि इसके पास जो क्रोम-, जो कंपोनेंट होगा जेनेटिक मेकअप, ये तुम्हारा रेप्लिकेटेड के पास भी वही होगा। अब देखो मान लो ये, ये तुम्हारा Locus है, यहाँ पे जो मैं बना रहा हूँ दूसरे कलर से, व्हाइट कलर से बनाता हूँ, ये मान लो हमारा Locus है। ये Locus क्या कर रहा है, ब्लैक आई के लिए कोड कर रहा है। क्या कर रहा है? ब्लैक आई के लिए कोड कर रहा है। और मान लो यहाँ पे जो ये Locus है, ये, ये मान लो ब्राउन आई के लिए कोड करना है। देखो ये अलग, अ, अ, क्रोमोसोम है, ये अलग क्रोमोसोम है, तो ये तुम्हारा ब्लैक आई के लिए किया, ये तुम्हारा ब्राउन आई के लिए किया। अब देखो गैमेट, मान लो यहाँ पे तुम्हारा ये ब्लैक के लिए मैं बी डोने, अ, डिनोट करता हूँ और ब्राउन के लिए मैं स्मॉल बी डोनेट करता हूँ। तो यहाँ पे जो दो अलग-अलग हैं, ये तुम्हारा क्या होगा, पहला वाला होगा तुम्हारा ब्लैक, ओके, ये पहला, ये दूसरा, ये तीसरा, ये चौथा। तो पहला वाला होगा ब्लैक, दूसरा वाला भी होगा ब्लैक, तीसरा वाला होगा ब्राउन, चौथा वाला होगा ब्राउन, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे तुम्हारा कितने टाइप का गैमेट बना है, पहला कितने टाइप का स्पर्म बना है, स्पर्म क्या है, गैमेट ही तो है, तो कितने टाइप का, तुम्हारा ब्लैक वाला एक टाइप का और तुम्हारा ब्राउन वाला। तो टाइप वन क्या हुआ, ब्लैक हुआ, ओके। टाइप टू क्या है, type two that is brown. तो हमारे पास दो तरह का गैमेट बना है, ओके, दो तरह का गैमेट बना है। तो दो तरह का जो गैमेट बना है ये फिफ्टी परसेंट है और ये फिफ्टी परसेंट है। तो हम ये जो मैं समझा रहा हूं थोड़ा सा क्लम-, क्ल-, क्लमजी हो रहा है, बट आप लोगों को अभी मैं समझा दूंगा इसको, ये सब मैं क्यों बता रहा हूं, ठीक है। तो पहले देखो एक स्पर्माटोगोनिया होता है, स्पर्माटोगोनिया के अंदर okay, just a minute guys, just a minute.
ओके, सो लुक, यहाँ पे ये जो क्रोमोसोम है, ठीक है, ये जो क्रोमोसोम है इसका जो Locus में क्या ये दे रहा है, ब्लैक आई का एक्सप्रेशन दे रहा है। यहाँ पे जो ये क्रोमोसोम है ये क्या दे रहा है, ब्राउन आई का तुम्हारा एक्सप्रेशन दे रहा है। ओके, तो यहाँ पे तुम्हारा ये हाप्लॉइड इधर जाएगा, इधर आएगा, ठीक है, तो ये हाप्लॉइड हाप्लॉइड तुम्हारा स्पर्म बन गए। तो ये जो स्पर्म है तुम्हारा ब्लैक कलर आई के लिए ये एक्सप्रेस करेगा और ये स्पर्म भी तुम्हारा ब्लैक आई के लिए। तो ये दोनों स्पर्म बेसिकली ब्लैक आई के लिए रिप्रेजेंट कर रहे हैं और ये दोनों तुम्हारा ब्राउन के लिए रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ठीक है। समझ में आ रहा है क्या बोल रहा हूं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ है, ये तुम्हारा दो तरह का तुम्हारा क्रोमोसोम जो एक्सप्रेशन दिए हैं, एक तुम्हारा दिया है कैपिटल बी और एक तुम्हारा दिया है स्मॉल बी। तो brown and black, brown and black. तो हमको अगर दिया होगा एक क्रोमोसोम, एक सेल जहां पे तुम्हारा एक ऐसा क्रोमोसोम दिया होगा जो कि जहां पे लिखा होगा ब्लैक एंड ब्राउन, तो आपको यहाँ पे अगर गैमेट फॉर्मेशन करना है तो क्या करना है आपको, black and this is brown. तो ये 50% हो गया और ये 50% हो गया। अगर कैपिटल बी कैपिटल बी दिया है तो आपको यहाँ पे दो ऐसे बी बनाना नहीं है बच्चों, दो ऐसे बी बनाना नहीं है, सिर्फ आपको क्या करना है, सिर्फ आपको एक ही बी बनाना है क्योंकि ये 100% है। समझ में आ रहा है क्या बोला मैंने? I think clumsy हो गया है, लेकिन फिर भी और एक सिंपली समझाता हूं आप लोगों को, ठीक है। और एक बार आप लोगों को देखना है ये टॉपिक। मान लो एक आ, लिखूंगा मैं, अगर लिखूंगा एक सेल है जिसका आ, जो जेनेटिक मेकअप है कैपिटल बी कैपिटल बी, अगर मैं बोलूंगा इसका गैमेट बनाओ, क्या बोलूं, गैमेट बनाओ। गैमेट अगर बनाने के लिए बोलूंगा तो आप लोगों को क्या करना है, दोनों बी है तो इसका गैमेट बनेगा सिंपली बी। अगर मान लो एक किसी का एक जेनेटिक कंपोनेंट ऐसा है तो इसका गैमेट बनेगा capital B and small B. अगर किसी का जेनेटिक कंपोनेंट ऐसा है तो इसका गैमेट बनेगा बी। तो यहाँ पे जहां पे सेम सेम होगा वहां पे एक ही तुम्हारा गैमेट बनेगा। अगर जहां पे दो अलग अलग होंगे वहां पे तुम्हारा दो अलग अलग गैमेट बनेंगे, अगर जहां पे दो सेम होंगे वहां पे तुम्हारा एक ही बनेगा। ये हंड्रेड परसेंट है तुम्हारा, ये तुम्हारा फिफ्टी परसेंट है, ओके, ये तुम्हारा हंड्रेड परसेंट है। तो इसका मतलब क्या है बच्चों, ये जो है मैंने तुम लोगों को कैपिटल बी ब्लैक के लिए दिया था, तो ये, ये सब बताता है कि यहाँ पे अगर दोनों ही ब्लैक कलर, दोनों ही तुम्हारा Homologous क्रोमोसोम अगर, आ, ब्लैक, आ, शो कर रहे हैं, ब्लैक रिप्रेजेंट कर रहे हैं, तो हंड्रेड परसेंट ये है कि उसका जो गैमेट है वो भी तुम्हारा ब्लैक शो करेगा। अगर इसका जो तुम्हारा होमोलो, जो क्रोमोसोम है जो हेट्रोलोगस है, अगर तो हट, अगर हेट्रोलोगस है, एक देता है ब्लैक और एक देता है तुम्हारा ब्राउन, तो ये तुम्हारा फिफ्टी परसेंट ब्लैक चांस है और फिफ्टी परसेंट ब्राउन का चांस है। अगर तुम्हारा हंड्रेड परसेंट तुम्हारा यहाँ पे, सॉरी, एक Homologous क्रोमोसोम है जहां पे तुम्हारा ब्राउन ही आ रहा है, तो ये हंड्रेड परसेंट गारंटी है कि ये ब्राउन ही कलर देगा। अब देखो ये जो मैं ब्राउन ब्लैक ब्राउन ब्लैक कर रहा हूं, तो यहाँ पे देखो कैसे कलर चेंज होता है आय का, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है जो कि मैं अभी Dominant या Recessive के बारे में भी बताऊंगा आप लोगों को, तो ध्यान से सुनना थोड़ा, ठीक है। देखो मान लो ये तुम्हारा मदर का क्रोमोसोम है, ठीक है, मैटरनल क्रोमोसोम, ठीक है, ये तुम्हारा पैटर्नल क्रोमोसोम है, मैटरनल एंड पैटर्नल। मान लो ये लोकेशन में तुम्हारा, ये तुम्हारा नॉर्मल Gene, Gene है, ओके, नॉर्मल Gene है जो कि तुम्हारा एक आरएनए बनाता है, आरएनए से तुम्हारा प्रोटीन बनाता है। ये प्रोटीन का कैपेसिटी है कि ये तुम्हें ब्लैक आई देगा, ठीक है, ठीक है, समझ में आ गया। एक नॉर्मल Gene है जो कि तुम्हारा आरएनए प्रोड्यूस किया और तुम्हारा आरएनए से तुम्हारा प्रोटीन बना है, और वही प्रोटीन से तुम्हारा जो प्रोटीन का कैपेसिटी है that can gives you the black eye, okay, इतना बातें समझ में आ गया। Then ये तुम्हारा दूसरा है, दूसरा प-, अम, फादर का जो क्रोमोसोम है that can gives, तो ये एक, अ, डीएनए है, अ, Gene है, Locus है जहां पे तुम्हारा Gene प्रेजेंट है। तो this Gene, okay, ये भी एक Gene है जो कि तुम्हारा एक आरएनए देगा एंड then RNA से तुम्हारा एक प्रोटीन बनेगा। मान लो ये तुम्हारा, ये जो Gene है, ठीक है, ये जो Gene है that is the defective gene, that is the defective gene, okay. अगर डिफेक्टिव Gene है तो आरएनए भी तुम्हारा डिफेक्टिव देगा, ओके, आरएनए भी डिफेक्ट होगा और प्रोटीन भी क्या होगा तुम्हारा डिफेक्ट होगा। अब देखो आरएनए यहाँ पे अगर डिफेक्ट है ये प्रोटीन, तो क्या ये ब्लैक आया देगा? नहीं देगा, ब्लैक जैसा नहीं देगा, बिल्कुल ब्लैक कलर नहीं देगा, क्योंकि ये ब्लैक, अ, डिफेक्टिव डीएनए है बच्चों। तो defective DNA produces defective protein, तो डिफेक्टिव प्रोटीन तुम्हारा ब्लैक कलर का आय कभी भी नहीं देगा। तो ब्लैक को छोड़कर कोई और, अ, आय देगा, मे बी ब्राउन दे सकता है, मे बी ब्लू दे सकता है। मान लो ये ब्राउन दिया, ओके, समझ में आ रहा है क्या दिया, ये ब्राउन कलर का आय दिया।
समझ में आ रहा है? तो यहाँ पे अब बताओ मुझे, इन दोनों के फ्यूजन के बाद, इन दोनों के क्रॉस के बाद या इन दोनों के एक्सप्रेशन क्या होगा? ये अगर Homologous क्रोमोसोम है तो कौन सा आई कलर बनेगा? एक दे रहा है ब्लैक आई और एक दे रहा है ब्राउन आई। तो यहाँ पे तुम्हारा जो नया जो आई कलर बनेगा दैट विल बी क्या, ब्लू या ब्लैक या brown? No, that is black. क्या बनेगा? ब्लैक। अब बोलोगे सर ये तो ब्राउन दे रहा है, ये तो तुम्हारा, अ, ब्लैक दे रहा है, तो ब्राउन ब्लैक मिलके और कुछ होना चाहिए। ऐसा नहीं होता है बच्चों। क्या हो रहा है देखो, ये डिफेक्टिव है, ये Gene क्या है? डिफेक्टिव है। डिफेक्टिव Gene है तो ये तुम्हारा एक्सप्रेस नहीं कर पाएगा। समझ में आ रहा है? बट यहाँ पे जो हमारा ये है that is the black eye, जो कि तुम्हारा नॉर्मल Gene है, जो कि एक्सप्रेस कर सकता है। सो जो एक्सप्रेस कर पाएगा वही, अ, जो, अ, नॉर्मल Gene है जो कि काम कर पाएगा, उसका कलर आएगा यहाँ पे। समझ में आ रहा है क्या बोल रहा हूँ? तो ये डिफेक्टिव है इसलिए काम नहीं कर पाया, ये नॉर्मल Gene है इसलिए काम कर पाएगा और हमको क्या देगा? ब्लैक Gene. तो यहाँ पे तुम लोग को एक कंसेप्ट समझना होगा। तो यहाँ पे जो हमारा ये मदर का जो Gene था, ये जो ब्लैक कलर का आया था, ये Dominant रहा। क्या रहा ये? Dominant रहा है। ऐसा क्यों? Dominant का मतलब क्यों? Dominant इसीलिए क्योंकि ये एक्सप्रेस किया, इसका कलर एक्सप्रेस हुआ, इस Gene का कलर एक्सप्रेस हुआ, that is black. But brown का कलर यहाँ पे एक्सप्रेस नहीं हो गया, नहीं हो पाया। क्या हुआ? ये सप्रेस हो गया। तो इसको क्या बोलेंगे हम? Recessive बोलेंगे। क्या बोलेंगे इसको? क्या हो गया ये? एक मिनट, ये क्या हमारा Recessive. ओके, तो मैं यहाँ पे आप लोगों को दो चीजें बताऊंगा, एक है तुम्हारा Dominant, एक होगा तुम्हारा Recessive. तो ये बात आप लोगों को समझ में आ गया है। चलो आगे चलो बताता हूँ Dominant एंड Recessive के बारे में। Dominant का मतलब है, ओके, Dominant मतलब है जो कि तुम्हारा एक्सप्रेस होगा, जो Gene का कैरेक्टरिस्टिक एक्सप्रेस होगा उसको हम Dominant बोलेंगे। Recessive क्या होगा? जिस, अ, जो कि Gene तुम्हारा सप्रेस हो जाएगा in the presence of dominant, suppress in the presence of dominant. अब देखो दूसरा टाइप का कलर आए कैसे बनता है, तो ये बातें आपको समझ में आ गया कि तुम्हारा एक नॉर्मल Gene होगा और एक तुम्हारा डिफेक्टिव Gene होगा। नॉर्मल Gene क्या दे रहा है? तुम्हारा ब्लैक, अ, आई कलर का दे रहा है और तुम्हारा डिफेक्टिव जो है ब्राउन दे रहा है। मान लो किसी का, अ, जो कलर है, आई कलर है, ब्राउन है, तो वो कैसे होता है? मान लो हमारे पास मदर का ये क्रोमोसोम है मैटरनल वाला, ये तुम्हारा है पैटर्नल वाला, ठीक है। तो इसके Locus में ये आई कलर देने वाला है और इसके Locus में भी ये आई कलर देने वाला है, बट Gene दोनों का ही क्या है? डिफेक्टिव है। दोनों का Gene क्या है? डिफेक्टिव है। तो दोनों का Gene अगर डिफेक्टिव Gene है, ठीक है, दोनों का Gene क्या हो गया, डिफेक्टिव है, तो दोनों का जो प्रोटीन बनेगा वो भी डिफेक्टिव बनेगा और दोनों का जो मिल के आई कलर जो बनेगा क्या बनेगा, ब्राउन बनेगा। तो यहाँ पे देखो डिफेक्टिव Gene को हम Recessive लिए थे, ठीक है, और यहाँ पे देखो इसको भी Recessive लेंगे, तो Recessive Recessive मिलके भी तुम्हारा यहाँ पे एक कलर दिया, that is brown. तो मैं तुम लोग को एक Gene के हिसाब से मैं बता देता हूं, ठीक है। अब देखो यहाँ पे ब्राउन है, यहाँ पे सॉरी ये ब्लैक है, ये तुम्हारा ब्राउन है। अब देखो इसका Gene क्या बनेगा, इसका ब्लैक बनेगा और इसका क्या बनेगा, ब्राउन बनेगा। अगर ये दोनों के बीच में क्रॉस होगा तो हमको क्या मिलेगा, कैपिटल बी स्मॉल बी। अब देखो यहाँ पे Dominant क्या है, ब्लैक है, तो ये क्या शो करेगा, ब्लैक आई शो करेगा, ठीक है। अगर ऐसा होता है, ठीक है, तो इससे क्या बनता, बी बनता, ब्राउन बनता, यहां से भी ब्राउन बनता, इन दोनों के क्रॉस होने के बाद में क्या बनता हमको, ब्राउन आई बनता, ठीक है। अगर यहाँ पे इस तरह से होता, यहां से तुम्हारा कैपिटल बी, यहां से तुम्हारा कैपिटल बी बनता, ओके। तो कैपिटल बी कैपिटल बी मिलके क्या देते हैं हमको, ब्लैक कलर देते हैं। I hope इतना बातें समझ में आया होगा आप लोगों को, ठीक है। अब देखो यहाँ पे कुछ चीजें समझना होगा आप लोगों को। जो तुम्हारा ब्लैक है, Dominant कलर जो ब्लैक है, देखो कैपिटल बी कैपिटल बी से भी दे रहा है और तुम्हारा कैपिटल बी और स्मॉल बी से भी दे रहा है, बट Recessive जो है, ब्राउन कलर जो है तुम्हारा, दोनों का दोनों Recessive होने पर ही तुम्हारा दे पा रहा है। समझ में आ रहा है? तो Dominant कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, Dominant तुम्हारा अगर Dominant अगर Gene है तो Recessive प्रेजेंट हो या ना हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, वो अपना dominant characteristic that is eye colour देगा ही देगा, that is black colour. But brown में क्या है, दोनों को दोनों Recessive होना पड़ेगा। ओके, समझ में आया? चलो नेक्स्ट, चलो मैं अभी तुम लोगों को Homozygous एंड Heterozygous के बीच में जो डिफरेंस है वही बता रहा हूं। Homozygous मतलब है both the alleles of character are similar, जो तुम्हारा एलेली जो होंगे दोनों का दोनों कैरेक्टर सेम होगा। अगर आ, कोई मैटरनल का अगर टी, कैपिटल टी है तो पैटर्नल का भी कैपिटल टी होगा, अगर पैटर्नल का स्मॉल टी है तो मैटरनल का भी स्मॉल टी होगा। But in the case of heterozygous both the allele of character of a character are dissimilar. एक कैरेक्टर मतलब आई कैरेक्टर अगर लेंगे, या यहाँ पे तुम्हारा हाइट का लिया गया है, ठीक है, हाइट का लिया गया, हाइट का तुम्हारा कैपिटल टी होता है तुम्हारा टॉल, एंड तुम्हारा स्मॉल टी होता है ड्वार्फ। ओके, तो Homozygous में अगर मदर में टॉल वाला है तो फादर में भी टॉल वाला होगा, <clears throat> अगर फादर में स्मॉल, अ, ड्वार्फ वाला है तो मदर में भी ड्वार्फ वाला होगा। बट यहाँ पे जो Heterozygous होता है, जो तुम्हारा Allele होता है, एक Allele में तुम्हारा जो मदर का Allele होगा अगर कैपिटल टी है तो फादर का स्मॉल टी होगा, अगर फादर का कैपिटल टी है तो स्मॉल टी होगा मदर में। तो सिमिलर है, डिसिमिलर है। यहाँ पे तुम्हारा Homozygous में सिमिलर होगा Allele एंड Heterozygous में डिसिमिलर होगा। Okay, then come to the homozygous individual can carry either dominant और Recessive alleles but not both. देखो Homozygous क्या बोल रहा है, तुम्हारा आइदर Dominant हो सकता है या तुम्हारा Recessive हो सकता है। मान लो अगर हम बोलेंगे कि, अ, ब्लैक का, तो ऐसे ब्लैक होगा तो ऐसे होगा, बट इस तरह से नहीं होगा, आइदर ऐसे होगा, ठीक है, या ब्लैक का ही होगा नहीं तो ब्राउन का ही होगा Homozygous में। बट Heterozygous में तुम्हारा ब्लैक का भी हो सकता है, ब्राउन का भी हो सकता है, because heterozygous individuals carry both dominant और Recessive alleles. Okay, both dominant and होगा, ये और नहीं एंड है। Okay, then third number, it produces one type of gamete. ये ओनली एक ही तरह का गैमेट प्रोड्यूस करेगा। ऑब्वियस सी बात है, अगर मैं बी बी लिखूं, लिखूं, ओके, तो यहाँ से कौन सा गैमेट बनेगा, कैपिटल बी ही बनेगा, एक ही टाइप का गैमेट बना। But it produces, heterozygous produces two type of gamete. तो यहाँ पे देखो तुम्हारा जो, अ, Allele होता है कैसे, कैपिटल बी स्मॉल, अ, बी, तो यहाँ से दो हमको गैमेट बनता है, capital B and small B, दो गैमेट बनता है। तो this is the difference between homozygous and heterozygous. So this is so easy. Okay बच्चों, थोड़ा सा पढ़ लिया करो, जो भी प्रॉब्लम है बता दिया करो, ठीक है। Now come to the genotype and phenotype. Genotype and phenotype को मैं थोड़ा कम, अ, बताया था, तो अभी देखो जीनोटाइप का मैं बताता कि जीनोटाइप का मतलब Gene कॉम्प्लीमेंट, जेनेटिक कंपोनेंट को हम जीनोटाइप बोलते हैं। एंड तुम्हारा फिनोटाइप में जो एक्सटर्नल अपीयरेंस, जो दिखता है, जो बाहर से दिख, देख पाते हैं हम, उसको एक्सटर्नल अपीयरेंस बोलते हैं। जीनोटाइप को हम नहीं देख सकते हैं बच्चों। अब देखो हमारा जो जीनोटाइप है that is remain same throughout the life. हमारा जो जीनोटाइप है, हमारा Gene क्या चेंज होगा क्या? म्यूटेशन होगा तो चेंज होगा, नहीं तो चेंज नहीं होगा। समझ में आ रहा है? तो हमारा जो जीनोटाइप है, हमारा जो Gene है, हम ज-, जब पैदा हुए थे जैसा था, हम, हम बड़े होकर मर जाएँगे तब भी हमारा Gene वैसा का ही वैसा रहेगा, कोई चेंजेस नहीं आएगा। इतना बात समझ में आ गया। Then phenotype का मतलब क्या है? Change within time. Okay, देखो हमारा जो फिनोटाइप, हमारा जो अपीयरेंस है वो टाइम के साथ चेंज होता है। जैसे कि हम बचपन में इतू सा बच्चा थे, फिर इतना बड़ा हुए, फिर इतना बड़ा हुए, फिर अभी तुम्हारे, अ, इतना बड़े हो गए, प्लस टू में आगे हो गए, जो कि मेरे, अ, वीडियो अभी देख रहे हो, ठीक है, फिर बूढ़े हो जाओगे, ठीक है।
सो ये इन्फेंट हो गए, यंग होगा, फिर ओल्ड होगा, तो ये क्या हो रहा है, फिजिकल अपीयरेंस में चेंज हो रहा है विद इन द टाइम। हम बचपन में जब एक साल थे तो इतना सा बच्चा थे, ठीक है, आ, बड़े हो गए तो फिर ऐसा खे-, खेलने कूदने लगे, है कि नहीं, फिर दोस्त दोस्त के बीच में झगड़ाई, अम, झगड़ा होने लगा, ठीक है, समझ में आ रहा क्या बोल रहा हूँ। तो टाइम के साथ बड़ा होते जा रहे हैं, बड़ा होते होते हमारा फिजिकल अपीयरेंस जो है चेंज हो रहा है, बट जीन हमारा जैसा का वैसा ही है। ओके, समझ में आया। Then third point, not influenced by phenotype. I am sorry, don't think that I am suffering from corona. Okay, I am not suffer, suffering from corona. This is lagging, uh, you know that. जब हम बात करते हैं तो सांस लेने में जब थोड़ा इधर उधर एपिग्लोटिस का बात होता है तो थोड़ा सा ख-, खांसी हो जा रहा है। ओके <laughs> ओके, सो क्या पे थे हम? Number three, that is, uh, genotype is not influenced by phenotype. Phenotype के वजह से तुम्हारा जीनोटाइप में कोई चेंजेस नहीं आएगा। हम अगर अभी ऐसे हट्टा कट्टा दिख रहे हैं, अगर कल ऐसे बूढ़ो बन जाएंगे तो क्या हमारा जीन चेंज हो जाएगा? कभी चेंज नहीं होगा बच्चों। So genotype is not influenced by phenotype. समझ में आया? ये बात ध्यान रखना। Third thing, phenotype influenced by genotype but within a boundary. देखो यहाँ पे, ठीक है, हमारा जो अपीयरेंस है वो जीनोटाइप के ऊपर डिपेंड करता है, जीन के ऊपर डिपेंड करता है, ये आप लोग मानते हो, ठीक है। अभी अभी हम पढ़े, देखो कुछ चीजों में कुछ लिमिट तक तुम्हारा जीन जो है हमारा फिनोटाइप को इन्फ्लुएंस कर पाएगा। जैसे कि मान लो मेरा जो कलर है इतना डार्क नहीं था बच्चों, ठीक है, समझ में आ रहा है, मैं थोड़ा और लाइट था, ठीक है। तो और जो मैं जब पैदा हुआ था, मुझे नहीं पता, मम्मी बोलते हैं, ठीक है, मम्मी के लिए तो मैं हीरा हूँ, ठीक है, जो भी है ब्लैक डायमंड बोलो या जो भी बोल सकते हो, कोई बात नहीं उसके लिए। तो मम्मी जो है क्या बोलते हैं, थोड़ा तो जो है और थोड़ा लाइट था, लाइट था, ओके। तो वहां पे क्या मैं तुम लोग को रिलेट करने की कोशिश कर रहा हूं, ध्यान से सुनो। तो मैं थोड़ा लाइट था, ठीक है, तो वो जो लाइट था मतलब थोड़ा सा डार्क था बट थोड़ा सा लाइट भी था। इसका मतलब ये है मेरा जो बॉडी में जो मेलानिन था, एक जानते होंगे एक मेलानिन नाम का एक प्रोटीन होता है, उसका जो अमाउंट था लेस अमाउंट था, ठीक है, समझ में आ रहा है। तो लेस अमाउंट में था, तो जिसके वजह से मैं थोड़ा सा लाइट दिख रहा था। तो that, that phenotype, उस टाइम में जो अपीयरेंस था that is done by my gene, मेरे जीन के वजह से मैं उस तरह सा दिख रहा था। बट अभी मैं धूप में दौड़ के, खेल कूद के, काम वाम करके, कुछ भी मतलब धूप में घूम फिर के मेरा जो डार्क है, जो मैं जो मेरा जो सांवला रंग है ज्यादा हो गया है, समझ में आ रहा है। तो ये जब अगर कोई गोरा भी हो या गो, जो गोरा लड़का या लड़की होते हैं, अगर वो धूप में घूमेंगे तो क्या गोरा रहेंगे? नहीं ना। वो जो डलनेस आएगा या जो डार्कनेस आएगा किसके वजह से आएगा? धूप के वजह से आएगा। क्या तुम लोगों को Gene के वजह से वहां पे तुम्हारा चेंजेस हुआ? नहीं, धूप के वजह से। सो Gene जो है कुछ लिमिट तक, कुछ हद तक, कुछ बाउंड्री तक हमारा फिनोटाइप को कंट्रोल करता है, but our, uh, phenotype can be change due to the environment also. समझ में आ गया? ओके चलो। So fourth one, not influenced by environment. Environment के वजह से हमारा जीनोटाइप कभी चेंज नहीं होता। क्या हम धूप में जाएंगे तो हमारा Gene चेंज हो जाएगा? क्या हम, अ, ज्यादा अंडे खा लेंगे तो क्या हमारा Gene चेंज हो जाएगा? नहीं, ऐसा नहीं है। हमारा Gene, जीनोटाइप कभी भी चेंज नहीं होता है due to environment. Okay, then phenotype can be influenced by environment. अभी बत-, अभी अभी बताया, अगर कोई गोरा चिट्टा बच्चा दे दो, वो अगर उसको दिन मतलब दोपहर में खिलाऊं क्रिकेट 45 डिग्री सेंटीग्रेड धूप में, अगर उसको क्रिकेट एक दिन भी खिलाऊंगा ना, डार्क पड़ जाएगा बेचारा। ठीक है, समझ में आ रहा है बच्चों? तुम लोग जो लड़कियां जो सनस्क्रीन लगा के धूप में निकलते हो, क्यों डल हो जाओगे, काला पड़ जाओगे, इसीलिए ना। So phenotype, uh, influenced by environment. Okay, number 5, individual with different genotype may have same phenotype. क्या बोला? एक इंडिविजुअल है, उसका Gene जो है अलग-अलग है। क्या है? जीनोटाइप अलग-अलग है, बट फिनोटाइप सेम हो सकता है। देखो यहाँ पे एग्जांपल दिया है कैपिटल टी कैपिटल टी, तो यहां से क्या बनेगा बच्चों? टॉल ही बनेगा, आप लोग जानते हो। कैपिटल टी स्मॉल टी, इससे क्या बनेगा? टॉल ही बनेगा। देखो यहाँ पे क्या हुआ, फिनोटाइप जो है सेम है बट जीनोटाइप क्या है, डिफरेंट है। सो अगर किसी का जीनोटाइप डिफरेंट भी हो, मे बी उनका फिनोटाइप सेम हो सकता है। But in case of phenotype देख देते हैं, individual with different phenotype. Different phenotype मतलब कोई टॉल है, कोई ड्वार्फ है, ठीक है, मान लो फिनोटाइप डिफरेंट है, तो यूजुअली हैव डिफरेंट जीनोटाइप, तो इनके पास डिफरेंट जीनोटाइप होता है बोल रहा है। तो टॉल के लिए तो तुम्हारा कैपिटल टी कैपिटल टी होगा, ड्वार्फ के लिए क्या होगा, स्मॉल टी स्मॉल टी। तो इन दोनों के जीनोटाइप अलग-अलग हुए कि नहीं, डिफरेंट हुए ना। So, uh, individual, uh, with different phenotype usually have different genotype. Okay.
Okay, so आज का क्लास यहाँ पे खत्म होता है बच्चों। Thank you so much guys, love you all, bye bye, take care. जाने से पहले एक बात बताऊंगा, आप लोग Telegram में जुड़ जाओ, मेरा प्रीवियस, uh, लेक्चर्स देख सकते हो, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लो, ठीक है। कोई भी क्वेरी जो तुम लोग Telegram में ज्वाइन करके वहां पे मुझे पूछ सकते हो, और Instagram में भी तुम लोग जाकर मुझे, अ, वहां पे फॉलो कर सकते हो, ताकि तुम लोग biological post and biological questions मैं वहां पे पोस्ट कर रहा हूँ एक एक करके, तो you can, uh, watch them. Okay, चलो, thank you so much guys, bye bye, take care, love you all.